आप सबका स्वागत है इस वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं World Competitiveness index 2021 की। इसको हिंदी में कहेंगे विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक। ये रैंकिंग है किसके द्वारा जारी की जाती है, भारत का स्थान क्या है, कौन से देश ने, किस देश ने टॉप किया है इस रैंकिंग में, इसके बारे में हम डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि ये जो वर्ल्ड रैंकिंग है ये किसके द्वारा जारी की जाती है। तो ये जारी की जाती है imd के द्वारा। imd का फुल फॉर्म होता है institute of management and development. तो institute of management and development जो, institute for management and development जो है, इसके द्वारा ये रैंकिंग जारी की जाती है और इसमें कुल चौंसठ देशों को, 64 इकोनॉमीज को शामिल किया जाता है। अब किस बेसिस पे ये करते हैं और इस साल का बेसिस क्या था, तो ये इस बात के बारे में इस रैंकिंग में बताते हैं कि किस देश की अर्थव्यवस्था ने किस तरह का विकास हासिल किया है। इसके साथ साथ ये भी बताते हैं, इस बार के बारे में इन्होंने बताया है कि कोविड नाइन्टीन की वजह से, इस महामारी की वजह से अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ा है, उसकी वजह से काफ़ी उथल-पुथल देखने को मिली है। भारत की रैंकिंग अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए हम बात करते हैं इस साल की रैंकिंग के बारे में। इस साल की रैंकिंग के बारे में इन्होंने कहा है कि this year the ranking exposes the economic impact of the pandemic across the globe, यानी पूरे विश्व में इस महामारी की वजह से क्या-क्या दिक्कतें हुई हैं उसका सीधा-सीधा प्रभाव देखने को मिलता है इस बार की रैंकिंग पे। अब वो कौन सी क्वालिटीज़ हैं जिन पे इसका प्रभाव देखने को मिला है, तो ये क्वालिटीज़ हैं इन्वेस्टमेंट इन इनोवेशन, नवाचार में जो इन्वेस्टमेंट निवेश किया जाता है, डिजिटलाइजेशन में, वेलफेयर बेनिफिट और leadership resulting in social cohesion have helped economies better weather the crisis allowing them to rank higher in the competitiveness. अब इसमें हम बात कर लेते हैं इस स्लाइड में कि किस देश ने पहला स्थान हासिल किया है। तो देखिए, पहला स्थान मिला है स्विट्जरलैंड को। तो आप याद रखिएगा World Competitiveness index में पहली रैंक है स्विट्जरलैंड की और 33 सालों के इतिहास में पहली बार स्विट्जरलैंड को imd की World Competitiveness Ranking में पहला नंबर मिला है। ठीक है, याद रखिएगा पहला नंबर इनको मिला है। स्वीडन का जो स्थान है वो है दूसरा, दूसरे नंबर पे है स्वीडन। ये पिछली बार सिक्स्थ था देखिए, और इस बार इसकी छलांग है सीधे छठे स्थान से दूसरे स्थान के लिए। डेनमार्क को तीसरा मिला है, डेनमार्क को 2020 में सेकंड रैंक मिला था, 2021 में इसको मिला है तीसरा। अभी हम इसके बारे में एक बार चर्चा कर लेते हैं, भारत का स्थान भी चर्चा कर लेते हैं। यहाँ पे देखिएगा नीदरलैंड जो है वो फोर्थ पे है। अब यहाँ आपको डिटेल में पता चलेगा, एक बार पहले समराइज कर लेते हैं इसको। रिलीज होता है imd के द्वारा, institute for management and development जो स्विस ओरिजिन का एक इंस्टीट्यूट है, एकेडमिक इंस्टीट्यूशन है, इसके द्वारा जारी किया जाता है विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक या रैंकिंग 2021। कुल चौंसठ देशों में भारत का स्थान तैंतालीसवां है। पहले नंबर पे स्विट्जरलैंड, दूसरे पे स्वीडन, तीसरे पे डेनमार्क। और एशिया की इकोनॉमीज की अगर बात कर लें कि एशियाई देशों में किन देशों का वर्चस्व रहा है, तो पांचवें नंबर पे सिंगापुर है, सातवें नंबर पे हांगकांग है, आठवें नंबर पे ताइवान है और सोलहवें नंबर पे चाइना है। चाइना इस बार टॉप फिफ्टीन से भी बाहर हो गया है और चाइना का इस बार स्थान सोलहवां है, भारत का स्थान तैंतालीसवां है। अब देखिए यहां पे आपको पता चलेगा कि वास्तव में क्या इस बार चेंज हुआ है। देखिए टॉप फाइव कंट्रीज की अगर हम बात करते हैं तो स्विट्जरलैंड का आप देख सकते हैं 2020 में जहां तीसरी रैंकिंग थी, 2021 में एक है, मतलब इसमें सुधार हुआ है। स्वीडन 2020 में छठे नंबर पे था तो इस बार सेकंड नंबर पे आ गया है। डेनमार्क दूसरे नंबर पे था, इस बार एक पायदान खिसक के तीसरे नंबर पे। नीदरलैंड का स्थान बरकरार रहा है, पिछले साल 2020 में भी चौथे नंबर पे था और 2021 में भी ये चौथे नंबर पे ही है। हाँ, सिंगापुर के साथ एक दुर्घटना हो गई है, वो क्या हुई है, सिंगापुर पिछले साल पहले नंबर पे था, 2020 में कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स में सिंगापुर का स्थान पहला था, जबकि 2021 में ये आ गया है पांचवें नंबर पे। अगर हम भारत के परफॉर्मेंस की डिटेल एनालिसिस करें कि किस तरह से पिछले वर्षों में भारत अच्छा गया है या खराब गया है, तो आप ऐसे समझ सकते हैं। भारत की रैंकिंग देखिए 2013 में 40वीं थी, फिर 44 हुआ, फिर 44 हुआ, फिर 41 हुआ, फिर 45, 44 और पिछले लगातार तीन वर्षों से ये दो हज़ार, सॉरी ये फोर्टी थ्री नंबर पे है, तैंतालीसवें नंबर पे। ये रिवर्स स्केल में ये ग्राफिंग की गई है इंडिया की रैंकिंग World Competitiveness index में, ये आप समझ सकते हैं। ठीक है, तो number of countries which participate in ranking exercise varies each year, मतलब हर साल जो इसमें पार्टिसिपेट करते हैं उनका स्थान बदलता रहता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा डिटेल आपको इस स्लाइड में आपको दिख रहा होगा। Rating economic performance, the changes in ranking this year point to which countries may have been better prepared for the pandemic. याद रखिएगा, changes in the ranking this year point to which countries may have been better prepared, मतलब जो देश और अच्छे से प्रिपेयर कर सकता था उसके हिसाब से बनाया गया।